Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे और एक ऑटो एंसिलरी कंपनी के बारे में जिसका नाम है SONA BLW PRECISION। तो स्टार्ट करते हैं, पहले हम लोग देख लेते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और वहाँ डिसाइड करते हैं कि हमारा प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए। तो अगर यहाँ पे देख रहे हो, कुछ समय से फॉलो कर रहे हो आप SONA BLW PRECISION को, तो आप लोग जानते होंगे कि कंपनी के अंदर थोड़ा बहुत फॉल आ रहा था। फॉल आने की वजह से कुछ लोग ने कहा था कि कंपनी बेकार है। जब कंपनी में लगातार गिरावट आती है तो लोग यूजुअली ऐसे कमेंट्स करने लगते हैं। बट क्या ऐसे होता है, कंपनी जब गिरने लगती है तो अच्छी हो जाती है, सॉरी गिरने लगती है तो बेकार हो जाती है, चढ़ने लगती है तो अच्छी हो जाती है। तो ऐसा नहीं होता है। कंपनी के फंडामेंटल्स एक चीज़ होते हैं, उसको आपको ध्यान देना चाहिए। यहाँ पे कंपनी के मेन गिरने का रीज़न ये था, कंपनी की स्टॉक की पीई बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। जब प्राइस टू अर्निंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो, अ, मार्केट में एक सर्टेन एक्सपेक्टेशन आ जाती है कि कंपनी अगले साल इतना सेल्स ग्रोथ देगी, अगले साल इतना सेल्स ग्रोथ देगी। फिर जब नहीं दे पाती उतनी सेल्स ग्रोथ तो फिर वहाँ पे एक फॉल आ जाता है। तो यहाँ पे ये मेन रीज़न था कि कंपनी के अंदर इतना एक फॉल था। एक तरह से देखा जाए तो आने वाले समय में ईवी सेक्टर के अंदर, ईवी सेक्टर क्या, ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर एक आप लोग को अच्छा ये एक प्रॉक्सी दे सकती है, मतलब एक अच्छा आपका सब्स्टिट्यूशन है। तो यहाँ पे देखा जाए तो स्टॉक थोड़ा सा हाई पी था, तो इस वजह से भी थोड़ा बहुत गिर रहा था यहाँ पे काफ़ी काफ़ी दिनों से। आप लोग यहाँ पे आके देख सकते हो, एक मिनट, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि लगातार एक डाउन ट्रेंड में था। अब यहाँ पे आके अगर आप लोग देखोगे return on capital employed, return on equity अभी तक इंटैक्ट है, प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी है, सेल्स ग्रोथ चालीस परसेंट की अभी तक दे रहा है, मतलब लगातार ग्रोथ है, मार्जिन कंपनी की बहुत तगड़ी है और उस हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ भी देखा जाए तो काफ़ी तगड़ा है। सी ए जी आर ग्रोथ देखा तो पचास परसेंट हर साल से पचास, हर साल में पचास परसेंट ये ग्रो कर रहा है, मतलब हर दो साल में डबल हो रही है कंपनी, मतलब ऐसे ही चलती रही तो दो साल में इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन चालीस हज़ार करोड़, चालीस हज़ार के आसपास भी जा सकती है। लेकिन उसके लिए, अ, एक्चुअली में मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ने के लिए प्राइस में भी बढ़ावट आनी चाहिए, जो कि आएगी क्योंकि सेल्स इतनी तेज़ी से बढ़ रही है। फिर यहाँ देखोगे सेल्स के अंदर, यहाँ पे आप लोग, अ, सेल्स में आके अगर आप लोग प्रॉफिट एंड लॉस में ईयरली देखो तो लगातार बढ़ रही है, रेवेन्यू के अंदर कोई गिरावट नहीं है, नेट प्रॉफिट के अंदर कोई गिरावट नहीं है, इनफैक्ट देखें तो इंक्रीमेंट है। तो लगातार रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, उसके अगेंस्ट में प्राइस गिर रहा है, तो हम लोग के लिए एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है। कंपनी बेकार नहीं है, जो लोग हैं वो बेवकूफ़ हैं। अब प्रमोटर्स की होल्डिंग देखोगे तो यहाँ से दस परसेंट से कम हुई है ऑलमोस्ट, उसकी जगह बढ़ी है आपकी डीआईएस की होल्डिंग थोड़ी सी देख सकते हो पंद्रह से चौबीस परसेंट हुई है, तो इंस्टीट्यूशंस की होल्डिंग बढ़ी है, तो वो यहाँ पे एक अच्छी बात है। तो अब आते हैं सीधे चार्ट्स पे। चार्ट्स पे देख सकते हो कि लगातार डाउन ट्रेंड को फॉलो करने के बाद नीचे से डब्लू पैटर्न बनाया है, यहाँ पे देख सकते हो डब्लू पैटर्न बनाया है, उसके बाद आज यहाँ पे breakout मिला है। तो यहाँ पे आप लोग एक बाइंग कर सकते हो इसके अंदर, पिछली बार भी हमने बोला था लेकिन फिर से क्विक अपडेट दे देना है। यहाँ पे आप लोग बाइंग कर सकते हो, चंक्स में बाय करना है, लगातार इकट्ठे बाय नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे बगल में ही यहाँ पे टू हंड्रेड ई एम है तो रिजेक्शन ले सकता है। कंपनी अच्छी है लेकिन हम लोग को रिस्क भी फालतू के नहीं लेना है यहाँ पे।
अल्टीमेटली यहाँ पे आप लोग बाइंग करोगे जब एक बार 200 ईएमए के पास आके रिजेक्शन लेके दोबारा ऊपर जा रहा होगा, उस केस में हम लोग को बहुत अच्छी बाइंग मिल जाएगी। तो अभी फिलहाल देखना होगा हम लोग को ये कि बस इतना हम लोग को नोटिस करना है कि 487 के ऊपर जाए, यहाँ पे भी आप लोग बाय कर सकते हो, 487 के ऊपर थोड़ा सा और बाय कर सकते हो, फिर 200 ईएमए से रिजेक्शन लेके जब आएगा तो तीसरी लेवल की बाइंग यहाँ पे होगी। तीन स्टेप्स में बाइंग करनी है। अभी यहाँ पे आज बाइंग कर लो, मतलब कि, अ, ट्यूसडे को बाइंग कर लो, फिर यहाँ पे इसको क्लियर करता है तो एक लेवल की और बाइंग कर सकते हो, फिर रिजेक्शन लेके नीचे आएगा तो तीसरे लेवल की बाइंग कर सकते हो और कंप्लीट बाइंग तब तक में हो जानी चाहिए। फिर उसके बाद हम लोग आराम से वेट करेंगे और ऊपर जाता जाए, जैसे जैसे बाय ऊपर जाता रहेगा, जैसे जैसे लेवल्स ब्रेक करता जाएगा, धीमे धीमे पोजीशंस और हम लोग उसके अंदर ऐड करते जाएंगे। और इन्वेस्टमेंट पर्पज से हमसे पूछो तो हम यहाँ पे बाइंग कर रहे हैं, स्विंग ट्रेड के लिए यहाँ पे कोई बाइंग नहीं हो रही है मेरी तरफ से। तो अभी चलेंगे फिलहाल इसी के साथ, कुछ क्वेरी हो, कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन पूछ लेना। अपना कैपिटल सेफ रखना। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना और अपना कैप-, कैपिटल सेफ रखना। बोल चुका है हमने, फिर से भी बोल दे रहे हैं क्योंकि कैपिटल तो बहुत ज़रूरी है। जब तक कैपिटल है तब तक पैसे कमाए जा सकते हैं। Okay bye.